नमस्कार, मैं हूँ भावना शर्मा और आप देख रहे हैं AAWAZ INDIA NEWS का खास प्रोग्राम।
सिसवाली क्षेत्र में भतेड़ी बालाजी धाम पर चल रही श्रीमद् भागवत कथा के अंतिम दिन कथावाचक गुरुजी ने कहा कि जीवन भर की साधना, तपस्या, ध्यान आकर्षण, अंतकरण ठीक करने के लिए मनुष्य को जीवन अंत समय पर निर्भर करता है और ये सब प्रभु को याद करके आने पर ठीक हो सकता है और माया के इस दलदल से बाहर आने पर भगवान से प्रेम भाव बढ़ाने पर आखिर समय चाहे अस्पताल में हो, जंगल में हो, जिसके मन अंत समय प्रभु के साथ लगाओ उसका उद्धार हो सकता है। जिन भगवान को आखिर समय याद रहता है उनको कभी अभी से ही याद करना शुरू करें। सत्संगी करने वाले हम मर जाएँगे या भाव नहीं रखते, जबकि वह ये कहते हैं कि हम भगवान के पास अपने घर जाने का भाव रखते हैं। भगवान तो जन्म जन्म के माता पिता हैं। मनुष्य अज्ञता के अज्ञानता के कारण जीवन भर दुख झेलता है। उन्होंने कहा कि जो प्रभु से प्रेम भाव बढ़ाते हैं वे अपने धाम अपने घर जाते हैं। शरीर मरता है, आत्मा अमर होती है और हमको सदा भगवान के चरणों में ही रहना चाहिए। जिस तरह सत्संग में बैठने से कुछ पता चलता है तो प्रकाश हो जाएँगे, अंधेरा मिट जाएगा, तो जीव कभी मरता नहीं है, वो जीव अमर रहता है। और इसी के साथ कथा में बैठने से भगवान से तार जुड़ते हैं। मनुष्य को दिखावा नहीं करना चाहिए। जीवन जीने की कला के सूत्र कोई उपलब्धि या समस्या हो तो कहीं मत भटको, हर पल अपने भगवान को याद रखे। प्रेम की नूच, प्रेम की चूनर को गिनो, साड़ी को नहीं। गुरु जी ने कहा इतनी हजारों की संख्या में श्रद्धालुओं के होने पर भी शांति छाई हुई है। ये सब भगवान की कृपा की देन है। कथा भाव सुधारने के लिए होती है। इससे पूर्व आज श्रीमद् भागवत कथा की पूर्णाहुति पर यजमान राम शर्मालव रूप पूरा हेमराज मीणा देसाया धर्मराज चंदन जी ब्यौरा रमेश जी नागर और आदि को पंडित अशोक शर्मा द्वारा वैदिक मंत्रोच्चार के साथ पूजा अर्चना करवाई गई। इसके बाद सभी यजमानों का श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन समिति द्वारा श्री भटेड़ी भागवत गौशाला द्वारा सम्मानित किया गया। बाद में समिति द्वारा सभी कार्यकर्ताओं का आभार व्यक्त किया गया। आज समापन पर करीब साठ हजार श्रद्धालुओं ने भागवत कथा में।